असलाम अलेकुम दोस्तों दोस्तों आप सब अच्छे रहे हो खुश रहे हो दोस्तों आज हम आए हैं यू नो डट वेरी वेल के रोडिंग प्रैक्टिस करेंगे हिज्जे के साथ तो देखिए यह है दाल जर दी और यह है नून तो हो गया पूरा मिला के दिन चिक है यह चो अगर आपने ना देखी हो तो इससे पहले जो हमने वीडियो अप्लोड की है रिडिंग प्रैक्टिस वाली है कोई सी भी है ना रिसेंट्ली तो उनके डेस्क्रिप्शन में आप जरू देखीगा और इसमें हमने उर्दू के लेटर्स अल्फाबेट के शॉर्ट फॉर्म व पिश्टो हफ्तो यहां तक हुआ इस नून गुन्ना को मिलाएंगे तब होगा यह हफ्तो ठीक है यह है मीम का चॉर्ट फॉर्म और फिर यह बढ़िये दो नुक्ते के साथ चांद का टुकड़ा और यह दो नुक्ते तो यह बढ़िये और छोटी यह दोनों का ही होता है द है अडम वद्यू लिवाधन अछिए का इस्टिमाल गनजाते हैं यह बढ़िये बढ़िये बन जाता है यह रहां पे जहां में और मन आय और मी आये तब ये चोटी है बन जाता है है ना मीम बढ़ी है जिर मे उनुना हो गया मे है ये बे जबर बा नीचे एकनुटा है बे का यहां से वहा है अर दाल है बदा बादा ओर ये लाम है तो हो गया बदल यह है गाफ गाफ जबर गाफ हमजा है और फिर बड़ी यह हो गया गए जीम जबर जव और यह है बे हो गया जब वाव और छोटी है पेश वो यही वर्ड दोस्तों हिंदी में वह पढ़ते हैं लेकिन अर्दू में यह ह की आवाद साइलेंट है है ना स्वा सव जबर सो और बड़े हे सेहर रे और अल्व जबर रा सहरा यह है काफ और बड़ी यह जएर के डाल जएř दी और यह लाम दिल काफ और छोटी यह जmill की गाफ और छोटी हे जबर गह ठीक है इतना हुआ गह यह जो है ना इस तरीके से चोटी है तो चोटी है कि तीन चार फॉर्म होती है शौट फॉर्म में वह आपने देखी लिया होगा चोटी है गह रे और अलिव जबरा गहरा फिर उसके बाद हमजा है अब पर चोटी है तो गहराई लेकिन वाव भी है तो ये वाव पेश यो गहराई यो नून गुन्ना मिलाएंगे इसमें तब होगा ये पूरा गहराई यो गहराई यो ठीक है मीम बढ़ ये जिर मे अनून गना होगया मे डाल और अलिव जबर दा खेजर खई और ये है लाम होगया दा खिल चोटी है पर पेश वाव पे उलड़ा पेश हूँ हमजा और बढ़ ये वे हूवे ठीकर दोस्तों ये है शीन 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 जबर शव और ये डाल शद लेकिन डाल के बाद च्छोटी ये है हो गया शदी और ये डाल शदीद शदीद यानि बहुत ज़ादा बहुत एक्स्ट्रीमली जो बोलते हैं चीक है गाव जबर गाव और ये रे गर मी छोटी ये मी गर मी अलिफ और वाव जबर आव और ये रे हो गया और रे और बड़ी ये ज़र रे और ये है ते हो गया रेत गाव और बड़ी ये ज़र के बे और बड़ी ये ज़र बे रेत के बे ते जबर तो बड़ी है और अलिफ जबर तहा शीन और च्छोटी है जबर शाह बे तहा शाह तोई पेश तू वाव पे उल्टा पेश हो गया तू फे और अलिव जबर फा तू फा और ये नून हो गया तू फान नून और बड़ी ज़र ने अलिफ पेश उ और ये नून उन काफ छोटी ये की बे जबर बर बे जबर ब और ये रे बर दाल और अलिफ जबर दा बर दा और ये शीन बर दाश और ये ते बर दाश्ट ठीक है दोस्तों ये काफ और अलिफ जबर का अलिफ जबर इ और ये मीम हो गया इम ते और ये हे ते जबर ता हे अलिफ जबर हा इम तहा और ये नून इम तहान इम तहान लाम जबर ली ये अलिफ जबर या लिया और ये कौमा है ठीक है उसके पात का इसलाम और बड़ी ये जिर ले काब जिर की और ये नून किन ले किन अलिफ और बड़ी है जबर अह मीम जबर मौ और ये दाल अहमद अलिफ वाव जबर अव और ये रे हो गया और तोई अलिफ जबर ता रे जिर री और बड़ी काफ हो गया तारिक नून वन्हा जब ये मिलाते हैं नहीं में तब होता है नहीं यानि इन आवाज यानि नाक से आवाज निकलती है हलकी सी नहीं जीम और दुचश्मी है पेश जू जू काफ बड़ी ये जिर के जूके जीम जबर जो और ये बे हो गया जब रे अलिफ जबर रा ते और बड़ी ये जिर ते राते नोन गुन्दा जब इसमें मिलाया तब हो गया ये रातें ठीक है गाइज कितना हुआ साथ मेनट सीन जबर स और ये रे सर और ये डाल सर्द छोटी है पेश है वाव पे उल्टा पेश तो हो गया हूँ हमजा और छोटी ये हुई नोन गुन्ना लिया तब हुआ ये हुई इं आवाज आती है नोन गुन्ने की वजह से ठीक है उसके बाद दोस्तों अलिफ और वाव जबर आओ और ये रे और ठीक है ना दोस्तों टे और छोटी ये टी और ये मीम तीम काफ और बडी येजर के वाव जबर हाओ और ये स्वाद हस लाम बडी येजर ले हस ले पे जबर पा और ये सीन पस और ये ते पस्त छोटी हिपे पेश है वाव पे उल्टा पेश तब ये हुआ हमजा और बड़ी है वे ते वाव पेश तो अलिफ बड़ी है जबर एह मीम जबर मा और ये दाल एहमद काव चोटी हे की मीम अलिफ जबर मा जबर चोटी हे जी माजी काव चोटी हे की मीम पेश मू चोटी हे जरही और ये मीम महिम जीम और वाव पेश जो ते देखिए जीम और वाव तब यहां पे उल्ट वाव पे उल्टा पेश नहीं होगा सिर्फ क्या है जीम पे पेश है कैसे निकालते हैं यह मैंने बार खडी में भी जो प्लेलिस्ट है उस पे भी आप देख सकते हैं और में दूसरा चैनल है लवजरूर्दू उस पे भी मैंने ओओ की आवाज बताई है उसमें यह बताया है ठीक है कोई भी लेटर उसके साथ वाव और उस लेटर पर पेश तो ठीक है महिम जो हमजा और छोटी है महिम जोई महिम जोई काव छोटी है की काव जबर को छोटी है और अलिफ जबर हा कहा नून जिर नी ये अलिफ जबर या कहा निया नून गुना में लाएंगे तब होगा कहा निया ठीक है अलिफ वाव जबर आव और ये रे और तो ये अलिफ जबर ता रे जबर दी और ये बड़े काफ हो गया तारिक काफ छोटी ये की तारिक की गाएन और बड़ी जबर गय और ये रे गयर मिम पेश मू ते जबर ता मता फिर जबर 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 जब हो गया हमायत नून और बड़ी यजिर ने छोटी है जबर हो और ये रे हर अलिफ और बड़ी यजिर ए यहां से यहां तक हो गया काफ तो हो गया ये पूरा एक काफ बड़ी यजिर के हे वाव जबर हो और ये स्वाद हस लाम बड़ी यजिर ले हसले काफ वापिश को जे जिर जी और ये नून जिन डाल चोटी है जबर दह जिन दह रे जबर रा काफ दुचश्मी है खो हो गया और अलिफ में लाया तब हो गया है रखा रखा तो इसमें क्या है काफ पे तश्दीद है जिसकी वैसे हम काफ को दो बार पढ़ेंगे एक रे जबर रा और काफ रख पर काफ दुचश्मी है अलिफ खा रख ठीक है तो उर्दू में ऐसे ही पढ़ते हैं दोस्तों जैसा लिखा रहता है या जिस तरह से तरीका है उर्दू पढ़ने का है ना हाला कि हिंदी में अगर हम यही वर्ड लिखें तो रखा जिंदा र ही है कि अगर पसंद आई हो और पसंद आई तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उन सबी तक महचाएए हमारी वीडियो को जिनके बारे में आपको लगता है कि उनको यह वीडियो देखनी चाहिए चले फिर मिलते हैं आप से हमारी होगी नेक्स्ट कि झाल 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 झाल